हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel dog unique cafe में। तो सबसे पहले आप चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन के बटन को दबा दीजिए ताकि जैसे भी कोई नई वीडियो अपलोड हो तो तुरंत आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। आज हम जो वीडियो लाए हैं ख़ासतौर पे डॉग या पपीज़ के लिए हैं, जो डॉग या पपीज़ खाना कम कर देते हैं, इसके पीछे क्या रीज़न रहते हैं और इस समस्या को अपने कैसे कम कर सकते हैं कि जिससे जो आपके डॉग या पपी हैं वो खाना अच्छी तरह से खा सकें। इसके पीछे जो है मेनली जो रीज़न होते हैं वो तीन रीज़न होते हैं, जिसमें जो फर्स्ट जो रीज़न मान के चलते हैं मौसम। मौसम में अचानक बदलाव की वजह से भी जो आपके डॉग या पपी है वो खाना कम कर देते हैं। जैसे कि तेज़ गर्मी हो तो क्या गर्मियों में डॉग कई बार खाना कम कर देते हैं। कुछ डॉग तो खाना एक टाइम ही खाते हैं और एक टाइम क्या है कि बहुत कम खाना खाते हैं। और दूसरा जो कारण है कि आपका जो पिल्ला या डॉग है वो या तो बीमार है या आपका जो पिल्ला या डॉग है किसी बीमारी से निकला है, बाहर निकला है, तो भी क्या है कि आपका डॉग या पपी है वो खाना कम कर देगा। जिसके अंदर अपने जैसे कि डॉग के पेट में वम्स हो और अचानक अपने डॉग के खाने में बदलाव कर दें, या कभी कभार के जो आपका पपी या डॉग है वो गंदगी खाता है, सोइल खाता है, गोबर खाता है, कई बार तो खुद की पोटी भी खा जाता है, जिसकी वजह से भी क्या है कि आपका जो डॉग या पपी है वो खाना कम कर देता है। और तीसरा जो मेनली कारण है, ये आपको पूरा पता होना चाहिए कि जब जो पपी का जो ग्रोथ पीरियड होता है वो दस से बारह महीने के आसपास उसका कंप्लीट हो जाता है। इसके पीछे रीज़न यही होता है कि पहले तो क्या है कि आपके पपी को जो है ग्रोथ के लिए खाना चाहिए होता था, खुद की बॉडी ग्रोथ के लिए खाना चाहिए होता था, तो वो क्या है कि खाना ज़्यादा खाता था। अब उसकी जो ग्रोथ जो पीरियड है वो कंप्लीट हो चुका है, जिसके लिए आपका जो डॉग है वो खाली बॉडी की मेंटेनेंस के लिए ही वो खाना खा रहा है। तो इस वजह से क्या है कि एक बार वो दस से बारह महीने के आसपास जब उसका ग्रोथ पीरियड पूरा होगा तो वो खाना कम कर देगा। अब बात करते हैं कि अगर आपका जो डॉग है, पपी है, वो खाना कम कर दे तो अपने क्या करें कि आपका डॉग है जो खूब पेट भर के खाना खाएं। तो इसके लिए अपने को क्या करना चाहिए कि सबसे पहले तो आपको ये करना है कि आपका जो डॉग या पपी है उसकी Deworming करवाएं। उसका जो मंथली है उसकी आप मंथली मंथली आप उसकी Deworming करवाते रहें। और अगर हाँ पपी एज में है तो जो हमने पीछे वीडियो डाल रखी है तो उस तरह से आप Deworming करवाते रहें। और फिर भी क्या है कि आप उसको आप उसको अच्छा liver tonic दे सकते हैं, या उसको क्या है कि कोई एंजाइम दे सकते हैं, पाचन टॉनिक होता है, जैसे liver tonic में लीव फिफ्टी टू है, हेपामस्ट है या डाइजिटोन है पाचन टॉनिक में, आप वो दे सकते हैं, जिससे क्या है कि आपका जो पपी या डॉग है वो खूब खाना खाएगा। इसके अलावा क्या है कि अपने उसको जो एपेटाइट है वो एक्टिव करना है, एपेटाइट को जो मजबूत बनाना है, पाचन शक्ति को, तो इसके लिए क्या है कि आपको लगभग साल में एक बार आपको आप जो अपने डॉग या पपी है उसको पपीता खिलाना चाहिए वन मंथ के लिए। और साथ ही साथ क्या है कि आप अपने जो डॉग को है गर्मियों के सीज़न में आप तरबूज भी खिला सकते हो। पाँच पाँच दिन के गैप से कंटिन्यू में ना खिलाएं, क्योंकि तरबूज थोड़ा मीठा होता है तो उससे क्या है कि स्किन में प्रॉब्लम आ सकती है। तो आप अपने डॉग को तरबूज खिलाते रहें। ये जो आपको पपीता और तरबूज बताया है ये आपको खाली एक साल में एक महीने के लिए ही खिलाना होता है, जिससे क्या है कि आपका डॉग या जो पपी है उसकी जो पाचन शक्ति अच्छी बनी रहेगी और वो खाना खूब पेट भर के खाना खाएगा। धन्यवाद।